नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग से national scholarship portal का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, जैसे कि Bank Account number और आईएफएससी कोड। मतलब कुछ स्टूडेंट का बोलना है कि सर मेरा रजिस्ट्रेशन करते टाइम ही अपना अकाउंट नंबर या फिर आईएफएससी कोड हम गलत डाल दिए, या फिर हम जब रिन्यूअल कर रहे हैं उस टाइम हमको अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड को अपडेट कर लेना है, क्योंकि जो ओल्ड नंबर था वो बंद हो चुका है, या फिर ओल्ड जो मेरा बैंक का ब्रांच था वो चेंज होकर कहीं और शिफ्ट हो गया तो मेरा आईएफएससी कोड चेंज हो गया, तो कैसे हम अपना स्कॉलरशिप में आईएफएससी कोड को अपडेट करेंगे, क्योंकि जब तक कि मेरा Bank Account number और आईएफएससी कोड सही नहीं रहेगा तब तक हमको पेमेंट रिसीव नहीं होगा। ऐसे बहुत सारा स्टूडेंट है जो अपडेट नहीं किया था, उन लोग का पेमेंट पेमेंट फेल्ड हो जा गया है, जिसके कारण अभी तक पेमेंट रिसीव नहीं हुआ। तो आप लोग को मैं इस वीडियो में उसका पूरा रूल बताऊंगा, कैसे आप लोग अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड का अपडेट कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन के टाइम ही अगर आप लोग गलती कर देते हैं अपना अकाउंट आईएफएससी कोड को, तो कैसे उसको सुधारेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पे पहली बार आप लोग आए हैं, सब्सक्राइब अगर नहीं किया अभी तक, तो national scholarship portal related video हमेशा पाने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑल कर लीजिएगा, ताकि कोई भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा इस आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इस वीडियो को एक अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि लास्ट में आप लोग भूल जाते हैं, तो एक लाइक करके अपने कुछ फ्रेंड को तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि अगर किसी को प्रॉब्लम हो अकाउंट और आईएफएससी कोड को चेंज करना रहता है nsp में, तो कैसे अपडेट करेंगे उसका पूरा प्रोसेस मालूम चल जाएगा कि कैसे क्या प्रोसेस है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ ऐसा स्टूडेंट जो न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं अभी, और न्यू रजिस्ट्रेशन करते टाइम अपना आईएफएससी कोड या अकाउंट नंबर को गलती डाल देते हैं, तो क्या करना है। उसके बाद मैं बताऊंगा जो स्टूडेंट रिन्यूअल कैंडिडेट है, अपना Bank Account बंद हो चुका है या फिर आईएफएससी कोड चेंज हो चुका है, कुछ भी है, आपको अगर अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड को अपडेट करना है तो बहुत ही आसान प्रोसेस है, आप लोग बहुत ही आसानी से इसको अपडेट कर सकते हैं। तो वीडियो को पहले कंप्लीट देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन का बात करते हैं। जो स्टूडेंट न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं, मैं शुरू से बता रहा हूँ ताकि आप लोगों को समझने में कोई दिक्कत ना, आप लोग एक स्टूडेंट है, आराम से समझिए, दो मिनट का टाइम निकाल के, ठीक है। जैसे कि हम लोग नया रजिस्ट्रेशन करते हैं तो हम लोग अपना आईएफएससी कोड को यहाँ पर दो जगह फिल करते हैं, यहाँ पर भी फिल करते हैं और उसके बाद यहाँ पर भी फिल करते हैं। जब मेरा आईएफएससी कोड सही रहता है तब मेरा बैंक का नाम ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाता है। एक बात का ध्यान रखेंगे, ऐसा कुछ स्टूडेंट कमेंट किए कि मेरा आईएफएससी कोड ही हम गलत डाल दिए थे, जीरो के जगह ओ लगा दिए थे, जिसके कारण मेरा बैंक नहीं आया था, मतलब आईएफएससी कोड गलत हो गया। पहले तो समझिए मेरा यहाँ पर आईएफएससी कोड BARB 0 है, ठीक है। आईएफएससी कोड में हमेशा एक नंबरिकल होता है, कोई भी आईएफएससी कोड है, मतलब जितना भी बैंक का एक नंबर एक डिजिट, मतलब वन टू से लेके जीरो तक, जीरो वन टू नाइन तक एक डिजिट रहेगा ही, ठीक है, मतलब एक नंबरिकल यहाँ पर रहेगा ही। यहाँ पर अगर हम इसको ओ कर देते, देख सकते हैं हम अभी ओ किए हैं, ठीक है, मतलब ये एक यहाँ पर अल्फ़ाबेट कर दिए हम, ओ कर दिए, तो क्या बता रहा है, please enter digit bank IFSC code, मतलब ये गलत आईएफएससी कोड हम डाल दिए। लेकिन फिर भी बहुत कोई क्या करता है, वहाँ नोटिफिकेशन आया कि आप गलत डालें, लेकिन फिर भी इसी से यहाँ पर भी डालेंगे, सब कुछ करके रजिस्टर कर लेंगे, ठीक है, रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। क्योंकि एक बार नोटिफिकेशन हमको मिला कि हम गलत डालें, क्योंकि मेरा बैंक यहाँ पर शो भी नहीं किया, देख सकते हैं यहाँ पर ब्लैंक है, मेरा बैंक शो नहीं किया। जब हम सही आईएफएससी कोड को यहाँ पर फिल करेंगे तो मेरा यहाँ पर देखिएगा बैंक आ जाएगा। देखिएगा यहाँ पर देखिए बैंक ऑफ अभी ये बड़ौदा, ठीक है, हम एसबीआई के यहाँ पर आईएफएससी कोड को यहाँ पर डालते हैं तो मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आ गया। लेकिन जो हम यहाँ पर अकाउंट नंबर को डाले हैं, ठीक है, मान के चले हम मेरा ये अकाउंट नंबर है, ये अकाउंट नंबर को डाले हैं और यहाँ पर कुछ डिजिट गलत हो जाता है, जैसे टू वन के जगह वन टू रहता है, दोनों जगह भी हम डाल के टू वन के जगह वन टू या फिर वन टू कुछ भी करके मेरा गलती अगर हो जाता है, ठीक है, गलती होने के बाद मेरा हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। अगर रजिस्ट्रेशन करके करने के बाद अगर आपको पता चलता मेरा आईएफएससी कोड में या फिर Bank Account में कुछ गलती हो गया, उस उसी टाइम अगर आप इस फॉर्म को विड्रॉल कर लेते हैं, एक लॉगिन करने के बाद विड्रॉल का भी ऑप्शन आता है, विड्रॉल करके दोबारा सही सही अगर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो मेरा सब कुछ तुरंत ही सुधर जाता है। लेकिन अगर मेरा हम ध्यान नहीं दिए उस टाइम बैंक का आईएफएससी कोड, अकाउंट नंबर सब कुछ मतलब गलती था, हम अच्छा से ध्यान नहीं दिए और फाइनल सबमिट कर दिए अपना फॉर्म को, ठीक है, अपना फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए, इंस्टीट्यूट के पास गया और इंस्टीट्यूट के पास जाने के बाद अगर आपको मालूम चला कि मेरा आईएफएससी कोड जो प्रिंट निकला उसमें पता चला कि मेरा आईएफएससी कोड या Bank Account नंबर गलत हो गया, उस केस में आप उस फॉर्म को इंस्टीट्यूट से डिफेक्ट कराने के बाद भी अकाउंट नंबर को अपडेट अपडेट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। उस फॉर्म को आपको इंस्टीट्यूट अगर रिजेक्ट भी कर देते हैं कोई दिक्कत नहीं, आपको उस फॉर्म को कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि उसमें अकाउंट नंबर ही गलत हो गया, आपको पैसा मिलेगा ही नहीं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आधार लिंक रहेगा nsp में तो आधार लिंक आपका अकाउंट नंबर का साथ रहेगा तो आधार से पेमेंट मिलेगा आपको मिलेगा, कुछ नहीं। nsp में अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड देखा जाता है, आधार लिंक रहेगा। बहुत सारा ऐसा स्टूडेंट है जो अकाउंट नंबर गलती डाल दिया था पिछले बार और सोचा था आधार लिंक से पेमेंट मिलेगा, नहीं मिला, उसको पेमेंट फेल हो गया, ठीक है। तो इन ये गलती में गलतफहमी में नहीं रहेंगे। पहले तो आप समझिए कि आपका फॉर्म जो है वो गलती हो चुका है, आपका जो भी फॉर्म है वो अकाउंट नंबर हम गलत डाल दिए तो वो मेरा गलती हो चुका। अभी जब हम न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे, हम रिन्यूअल का भी प्रोसेस बताएंगे, बहुत सिंपल प्रोसेस है रिन्यूअल वाले के लिए। जो स्टूडेंट रिन्यूअल है और अपडेट करना चाहते हैं उसको अभी बता रहा हूँ, पहले न्यू रजिस्ट्रेशन का बता देता है, ठीक है। मान के चलिए हम न्यू रजिस्ट्रेशन कर दिए और वो फॉर्म गलती हो गया और उसमें Bank Account नंबर गलती था, तो उसको इंस्टीट्यूट से डिफेक्ट करवा लीजिए या फिर इंस्टीट्यूट उसको बोलिए कि वेरीफाई नहीं करेगा, ठीक है।
दूसरा आप एक फॉर्म भरने का ट्राई कीजिए, nsp में फ्रेश रजिस्ट्रेशन में ही जाके एक दूसरा अपना फॉर्म भरने का ट्राई कीजिए, जिसमें आपको अपना अकाउंट नंबर तो सही मिल जाएगा ना, क्योंकि अकाउंट नंबर आपको वो फॉर्म में तो गलती था, अभी तो हम दोबारा नया अकाउंट नंबर डालेंगे तो वो अकाउंट नंबर अपना मोबाइल को चेंज कर लेना है, मतलब नया नंबर देना है, और आधार कार्ड को अपना नहीं देना है, मतलब आधार कार्ड देंगे तब ना ऑलरेडी रजिस्टर बताएगा। तो हम अपना अकाउंट नंबर को ही दो बार यहाँ पर टाइप करेंगे, दोनों बार अकाउंट नंबर देंगे, आईएफएससी कोड देंगे, और यहाँ पर जो वेरीफाई करेंगे वो अकाउंट नंबर से वेरीफाई करेंगे। हमको सिर्फ बोनाफाइड सर्टिफिकेट अपलोड करना कंपलसरी रहेगा। तो हम अकाउंट नंबर यहाँ पर ले लेंगे, अकाउंट नंबर bank account से अपना फॉर्म को रजिस्ट्रेशन कर लेंगे और कॉलेज से बोनाफाइड लेकर अपलोड कर देंगे। तो मेरा दो फॉर्म nsp में एक बार में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जो फॉर्म में गलती था, ठीक है, जो फॉर्म में गलती था उसको बोलिएगा इंस्टीट्यूट से रिजेक्ट कर देगा। तो जब आपका फर्स्ट फॉर्म जिसमें गलती था वो इंस्टीट्यूट रिजेक्ट कर देंगे। उसके बाद जो सेकंड फॉर्म आप भरे उस फॉर्म में सारा कुछ सही रहेगा, सिवाय आपको आधार कार्ड नहीं रहेगा उसमें, लेकिन ठीक है अभी उसको वेरीफाई इंस्टीट्यूट कर देंगे, इंस्टीट्यूट वेरीफाई कर देंगे। फिर आप दोबारा nsp में आके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट आधार नंबर। तो फर्स्ट वाला जो फॉर्म में आपका आधार था उस वो फॉर्म तो रिजेक्ट हो, हो, हो गया, मतलब इंस्टीट्यूट रिजेक्ट कर दिए। सेकंड फॉर्म जो भर है उसमें आधार कार्ड अपडेट करने का ऑप्शन आएगा, उसमें जाके अपना आधार नंबर को दो बार डाल के अपडेट कर देंगे। अभी अपडेट नहीं होगा, जब nsp का स्कॉलरशिप फॉर्म भरने का डेट खत्म हो जाएगा 10 दिन 12 दिन बाद, उसके बाद आप अब उसको अपडेट कर लेंगे अपना आधार कार्ड, तो आपका आधार नंबर भी अपडेट हो जाएगा nsp में, फिर अकाउंट नंबर भी सही हो जाएगा। और जो पहला फॉर्म भरे तो वो फॉर्म तो इंस्टीट्यूट रिजेक्ट कर दिया, लेकिन जो नया फॉर्म भरे उसको आपको इंस्टीट्यूट को बोलना है, उसको उसको मतलब अप्रूव कर देंगे, ठीक है। ये था न्यू रजिस्ट्रेशन का प्रॉब्लम सॉल्व। कुछ और प्रॉब्लम है तो कमेंट कर दीजिए। अभी मैं आता हूँ रिन्यूअल वाले का, जो स्टूडेंट रिन्यूअल स्टूडेंट है और उसको अपना अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड को चेंज करना है, वो क्या करेंगे, ठीक है। लॉगिन में जाएंगे, रिन्यूअल वाला प्रोसेस में जाएंगे। सिंपल फंडा है, आपको क्या करना है, रिन्यूअल वाला में जाना है और मैं एक स्टूडेंट का यहाँ पर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर रिन्यूअल में मेरा यहाँ पर सेव है एक स्टूडेंट का, रिन्यूअल में जाते हैं six double four nine five two यहाँ पर गए और लॉगिन कर दिए। लॉगिन कर दिए, देख सकते हैं कि स्टूडेंट का ओपन हो गया और इसका यहाँ पर अप्लाई फॉर रिन्यूअल है इस स्टूडेंट का, देख सकते हैं इस स्टूडेंट का रिन्यूअल है। लेकिन मेरा यहाँ पर इसका आईएफएससी कोड और Bank Account है ये बंद हो चुका है, या फिर आईएफएससी कोड चेंज हो चुका है, अकाउंट नंबर चेंज हो चुका है, गलत है, कुछ भी हमको इसको हटा देना है, इसको नहीं रखना है। तो पहले हम अपना स्कीम को देख लेंगे। रिन्यूअल फॉर स्कीम मेरा क्या है, pre matric scholarship scheme for minority, आपका हो सकता है post matric scholarship scheme for minority, for Assam, for S T O B C Assam, ये वो कुछ भी मतलब स्कीम हो सकता है।
ऐसा स्कीम अभी मैं बता रहा हूँ, अभी आप लोग को क्या करना है पहले मैं बता रहा हूँ, आप लोग को विड्रॉल एप्लीकेशन करके न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, लेकिन विड्रॉल वही स्टूडेंट करेंगे जिसको अभी मैं बता रहा हूँ। विड्रॉल जल्दीबाजी में भी विड्रॉल नहीं कीजिए ना तो दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। आप लोग विड्रॉल वाला में यहाँ पर देख सकते हो, ओके करेंगे। अभी एक ऑप्शन आएगा N M M S renewal student can use change institute link to change institute, मतलब यहाँ पर जो एन एम एस एग्जाम जो स्टूडेंट दे के पास करते हैं उसका इंस्टीट्यूट अगर अपडेट करना है तो इंस्टीट्यूट अपडेट का ऑप्शन इधर मिलता लेकिन इसको नहीं मिला। तो अगर आपका एन एम एस अगर स्कीम है, मतलब यहाँ पर जो स्कीम है वो स्कीम भी देखना है कि कुछ कुछ ऐसा स्कीम है जिसमें अगर आप विड्रॉल कर लेते हैं रिन्यूअल में तो दोबारा न्यू रजिस्ट्रेशन भी नहीं कर पाते। तो कौन सा ऐसा स्कीम है मैं आप लोग का nsp में बता दे रहा हूँ। जो इंस्टीट्यूट, जो स्टूडेंट, ठीक है, सॉरी, जो student central sector scheme of scholarship और जो student national means cum merit scholarship, मतलब ये तो एग्जाम पास करने के बाद ही होता है नेशनल मीन्स क्यू मेरिट, और ये जो central sector scheme of scholarship ऐसा स्टूडेंट जो कुछ एग्जाम मतलब इंटर ज़्यादा नंबर ज़्यादा नंबर से पास किए हैं या फिर इंटर में ज़्यादा मतलब आपका हाईएस्ट मार्क्स है जिसके कारण स्टेट गवर्नमेंट आपको स्कीम दिया, और ऐसा स्टूडेंट जो सेंट्रल सेक्टर स्कॉलरशिप स्कीम है वो लोग रिन्यूअल में कभी विड्रॉल नहीं करेंगे। अगर रिन्यूअल में आप विड्रॉल कर देंगे तो दोबारा जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको सेंट्रल सेक्टर स्कीम मिलेगा ही नहीं, क्योंकि सेंट्रल सेक्टर स्कीम और एनएमएमएस स्कीम का एक रूल है कि आपको हम एक बार रजिस्ट्रेशन करना है, चारों बार आपको चार बार तीन बार एनएमएस में चार बार और सेंट्रल सेक्टर में तीन बार आपको दो बार रिन्यूअल करना है, एक बार रजिस्ट्रेशन करना, दो बार रिन्यूअल करना, ठीक है, यही रूल है। बीच में अगर रिन्यूअल का बीच में अगर आप विड्रॉल कर लेते हैं तो आपको स्कीम नहीं मिलेगा। लेकिन ऐसा स्कीम जो स्टूडेंट को नॉर्मल स्टूडेंट को मिलता, मतलब आप कोई भी एग्जाम वगैरह पास नहीं किए, आप सिर्फ उस स्टेट में रहते हैं, जैसा आसाम में रहते हैं या अदर स्टेट में रहते हैं और आपको, या फिर आप माइनॉरिटी में आते हैं जैसे मुस्लिम, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन, और आपका प्री मैट्रिक माइनॉरिटी है, post matric scholarship for minority है, ये नॉर्मल स्टूडेंट का भी ओपन हो जाता है। मतलब जो भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करता है, अगर पढ़ाई कर रहा होता है, रजिस्ट्रेशन करता है, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा मार्क्स लाता है तो उसका स्कीम से होता है। उन लोग को अगर अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड को अपडेट करना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पर रिन्यूअल में लॉगिन हो जाइए। आपका ये अकाउंट को तो चेंज करना ही है, नहीं तो पुराना अकाउंट में पैसा तो आएगा नहीं, तो रिन्यूअल करके फ़ायदा भी नहीं है। उस केस में हम विड्रॉल एप्लीकेशन में जाएंगे, यहाँ ओके करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे I want to change my account my IFSC code, ऐसा लिख के यहाँ पर टिक करेंगे और विड्रॉल एप्लीकेशन करेंगे। ये एप्लीकेशन आपका nsp से विड्रॉल हो जाएगा, मतलब nsp से डिलीट हो जाएगा। फिर दोबारा हम nsp को ओपन करेंगे और न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, ठीक है, बस इतना ही है। कुछ भी कंफ्यूजन है तो विड्रॉल फटाक से नहीं करेंगे, कमेंट करके पूछ लेंगे। अदर जानकारी अदर प्रॉब्लम में कमेंट कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके अपने सभी फ्रेंड को शेयर भी कर दीजिए। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए स्कॉलरशिप रिलेटेड वीडियो हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलता है अब दूसरे वीडियो पे।